Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए आज का जो मेरा वीडियो है फ्रूट प्लांट चीकू है और उस पर है कि कैसे चीकू की आप केयर करें, थोड़ा सा ध्यान रखें तो आप अच्छे से उस पर फ्रूटिंग ले सकते हैं। अक्सर ये मोस्टली ये प्रॉब्लम आती है, चीकू के जो फूल होते हैं वो झड़ जाते हैं, तो एक्सट्रीम जो गर्मी होती है, एक्सट्रीम सर्दी होती है, इसका इफेक्ट इस पर पड़ता है। वैसे इस सन लविंग प्लांट है, अगर आपके अच्छी सनलाइट आती है तभी इस प्लांट को ग्रो कीजिए। थोड़ी सी इसी टॉपिक पर मैं जो मेरा वीडियो होने वाला है, आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। और एक स्लो ग्रोइंग प्लांट है तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपको बेस्ट टू बेस्ट इसका रिजल्ट मिलेगा। वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरा चीकू का प्लांट है और इसे हमने, मैंने वीडियो शेयर किया था कि मैंने इसे जो है प्रिपेयर किया था, अच्छे से फर्टिलाइज़र दिया था, इसे काउडंग मैन्योर, वर्मी का, आप वर्मी कंपोस्ट जो भी आप देना चाहें वो इसे दे सकते हैं। उसके लिए मैंने इसे फेबररी के एंड में इसे प्रिपेयर कर दिया था और अब इसका मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ। देखिए किस तरीके से इसमें जो मेरे फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। मैंने कहा था कि जो न्यू लीव्स बनती हैं उसी पर जो है इस पर जो बनेगी, पुरानी लीव्स पर इस पर इस, इस तरीके से फ्लावरिंग नहीं होगी, जो नई नई ब्रांचेस बनेगी उन पर होगी। देखिए मोस्टली मैं आपको यहाँ दिखा रही हूँ, ये देखिए सभी पर जो है फ्लावरिंग बन गई है। तो थोड़ी शायद धूप हो रही है इस वजह से हो सकता है आपको प्रॉपर तरीके से नहीं दिखा। देखिए मैंने जो अपने प्लांट की प्रूनिंग बहुत पहले कर चुकी हूँ, तो प्रूनिंग भी बहुत मस्ट है प्लांट को डिजीज़ फ्री रखने के लिए। देखिए हमेशा जब भी आप गमले में पॉट में गार्डनिंग करते हैं, एक टाइमिंग होती है, उसके हिसाब से आपको जो है इसकी प्रूनिंग करनी होती है। जब आप प्रूनिंग करते हैं तो आपको एक बेस्ट रिजल्ट मिलता है। तो देखिए उसके बाद जब हमने अपने प्लांट को अच्छे से फर्टिलाइज़र दिया था तो देखिए मैं आपको सारी ब्रांचेस दिखाती हूँ किस तरीके से सभी के अंदर आप देखिए मोस्टली ऐसी कोई ब्रांच नहीं है जिसमें फ्लावरिंग नहीं होने वाली है। देखिए छोटी छोटी बर्ड्स बन गई है। अगर आपके प्लांट को ऐसा लग रहा है कि इन्फेक्शन का ख़तरा है, वैसे तो मोस्टली इस पर कोई डिजीज़ नहीं होती है, बट कभी-कभी हो भी जाता है अपने गार्डन में जैसे और भी प्लांट्स लगे होते हैं, तो यहाँ पर आप इस समय नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। देखिए मैं पहले ही नीम ऑयल का जब मैंने अपने प्लांट को रेडी किया था, यानी कि फ्रूटिंग के लिए इसे हम लेकर आए थे, तब हम मैंने इस पर नीम फर्स्ट एक नीम ऑयल का स्प्रे और फंगिसाइड का स्प्रे किया ताकि हमारे प्लांट को कोई भी फंगल इन्फेक्शन ना हो। तो देखिए जो स्टार्टिंग में जब लीव्स बनती हैं तो मैंने आपका इसका कलर भी आपके साथ शेयर किया था, पिंक कलर का होता है और धीरे धीरे जो है इस तरीके से ग्रीन कलर का और फिर ये डार्क ग्रीन कलर की लीव्स होने लग जाती हैं। बट देखिए जहाँ जहाँ हमने ये देखिए अब जो इस तरीके से ये बन रही हैं, ये देखिए नई यहाँ पर जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए ऐसी कोई ब्रांच नहीं है जहाँ आपको फ्लावरिंग नज़र नहीं आएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन भी शेयर कर देती हूँ कि जब आप पॉट में इसे लगा रहे हैं तो सॉइल थोड़ी सी अच्छी रखें, वेल ड्रेन सॉइल होनी चाहिए। इसको जो है बिल्कुल भी जो मिट्टी होती है वो पसंद नहीं है, यानी कि जो सॉगी सॉइल होती है उसे बिल्कुल पसंद नहीं है। ड्राई कंडीशन में रहने वाला प्लांट है, इसलिए इसे जो है विंटर में तो इसे काफ़ी दिनों तक पानी देने की ज़रूरत नहीं है। और अगर समर की बात करूँ तो देखिए जैसे अभी समर का सीज़न चल रहा है और मेरे इस तरीके से ये देखिए मैं थोड़ी धूप हो रही है इस समय, ये देखिए इस तरीके से जो है इसमें फ्लावर्स बनना स्टार्ट हो गए हैं, ये देखिए। तो इस समय आपको मैं इसमें कम से कम तीन से चार दिन में पानी देती हूँ। ये आप अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग कीजिए। वैसे तो इसे ऐसा हो सकता है किसी जगह थोड़ा ठंडा इलाका हो तो पाँच पाँच छः छः दिन तक भी समर में ज़रूरत नहीं होती है। समर का एक प्लांट है, इसे अच्छी धूप पसंद है, यानी कि इसे छः से सात घंटे की तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है सनलाइट की, तो आप इसे सनलाइट अच्छे से प्रोवाइड कराइए। ये नहीं कि देखिए मेरा प्लांट रखा हुआ है अभी इस समय भी कितनी अच्छी धूप है और सुबह से आती है और शाम तक की इस पर धूप रहती है। और अगर बहुत ज़्यादा लू का है तो आप थोड़ा सा जब इसमें फ्रूट बन जाए तो थोड़ा सा इसे आप हल्का सा ऐसी जगह रख दीजिए कि दिन की तेज़ धूप इसे ना लगे, इतना ही बचा सकते हैं। सर्दियाँ इसके लिए थोड़ी सी हार्मफुल होती है, यानी कि सर्दियाँ इसके लिए ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, उसमें थोड़ा सा इसको बचाना ज़रूरी है। आप इसके ऊपर शेड कर सकते हैं। और देखिए बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि उनके इस तरीके से फ्लावर्स तो बहुत आते हैं और फ्रूट में कन्वर्ट नहीं होते हैं। कई बार क्या होता है कि एक तो ग्राफ्टेड प्लांट ही लेना है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि उन्होंने बीज से पौधा लगाया तो देखिए उसमें फ्रूटिंग नहीं होगी अगर पॉट में लगाया या गमले ज़मीन पर भी लगाएंगे तो आठ से दस साल तक इसमें फ्रूट आने में टाइम लग सकता है। पर इस तरीके से आप ग्राफ्टेड प्लांट लीजिए, वो आपके डेढ़ साल, दो साल या ढाई साल में आपके फ्रूटिंग करेगा। चीकू का जो प्लांट एक बहुत ही स्लो ग्रोइंग प्लांट है, अगर मैं कहूँ कि बहुत स्लो ग्रो करता है, काफ़ी धीमी गति है, तो इस प्लांट के लिए थोड़ी सी पेशेंस की ज़रूरत है। यही इसके साथ थोड़ा सा है। सॉइल अच्छी रखिए, बिल्कुल भी सॉगी नहीं करनी है। और अगर देखिए वाटरिंग की बात करूँ तो जो अपर सॉइल दो इंच तक आपकी सूख जाए उसके बाद ही इसमें आप वाटरिंग कीजिए। ये नहीं आपकी ऊपर की थोड़ी सी सॉइल सूखी आप बार बार उसे वाटरिंग नहीं करें, इसका ध्यान रखें। जब फ्लावरिंग हो रही है, अभी तो देखिए जब ये फ्लावरिंग मोड पर आ रहा है तो पानी की क्वांटिटी को हम हमेशा थोड़ा सा कम करते हैं और जैसे ही हमारे फ्रूट में कन्वर्ट स्टार्ट हो जाएगा तो हम उसे बोरॉन से रिलेटेड फर्टिलाइज़र देंगे, तब हम नाइट्रोजन रिलेटेड फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी नहीं देते हैं। देखिए इसकी जो वैरायटीज़ है, आप अच्छी वैरायटीज़ को सेलेक्ट कीजिए। आप काली पत्ती या क्रिकेट बॉल वैरायटी है उसे आप लगा सकते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। देखिए कई बार क्या होता है, हम जब नर्सरी से प्लांट ग्राफ्टेड भी खरीद के लाते हैं तो प्लांट काफ़ी छोटा होता है, उसकी एज कम होती है। जैसे जैसे एज इसकी बढ़ती जाती है तो इसके जो फल भी होते हैं थोड़े दो टाइप्स के होते हैं। एक आपने देखा होगा गोल साइज़ में होता है, एक अंडाकार शेप में होता है। तो यही है कि आप जब फ्लावरिंग पर है तो थोड़ी सी वाटरिंग कम कर दीजिए। देखिए अगर जैसे कि मेरे प्लांट्स में अभी फ्लावर खिलने शुरू नहीं हुए हैं, ये देखिए आप इस तरीके से अभी जो है बर्ड्स ही बन रही है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको थोड़ी प्रॉब्लम नज़र आ रही है तो आप एक नीम ऑयल का स्प्रे आप इस पर कर सकते हैं। वैसे तो इस पर विशेष कोई भी अटैक इस पर नहीं होता है। देखिए जगह जगह पर आपको जो है, देखिए आप इस तरीके से इसको तोड़ेंगे तो एक दूध सा, देखिए पत्ती को तोड़ते ही के साथ ही दूध जैसा एक इसमें से निकलने लगता है।
अगर आपने अपने प्लांट को अच्छे से फर्टिलाइज़र प्रोवाइड कराया है तो ये बहुत अच्छी फ्रूटिंग करेगा, बहुत अच्छी इसमें देखिए जितनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी उतने ही अच्छे आपके फल लगेंगे। देखिए इसमें क्या होता है, अक्सर कई बार जो इसका जो टाइमिंग होती है, कईयों के कमेंट्स आए थे कि उन्होंने फ्रूट लगा पक नहीं रहा है। विंटर में क्या होता है कि सर्दी बहुत ज़्यादा होती है और फलों को कपने जो पकना होता है उसके लिए थोड़ी सी टेम्परेचर की ज़रूरत होती है, तो इसके फ्रूट्स जो है पकने में छः महीने तक का समय लगा सकते हैं। तो ऊपर से देखिए जब चीकू जो आपने देखा होगा बहुत सख्त होता है, लेकिन जब आप उसे थोड़ा सा खुरच के देखेंगे, अगर वो ग्रीन है तो यानी कि वो कच्चा है, और पकने के बाद उसकी थोड़ी सी अंदर से जो पीली हल्की सी जो कलर उसका चेंज होने लग जाता है, तभी आप समझे कि चीकू आपका पककर रेडी हो गया है। तो आप इस समय जो है हमने फर्टिलाइज़र तो मोस्टली सभी जो मैंने अपने प्लांट रेडी किया था अच्छे से मैंने इसे अपने, जब भी आप कोई प्लांट तैयार करते हैं तो अच्छे से फर्टिलाइज़र दीजिए। जब अब इसमें छोटे-छोटे फल लगने लगेंगे तो मैं जैसे मैंगो को मैंने फ्रूटिंग वो फीडिंग कराई है, इसी तरीके से आप इसको भी बोरॉन से रिलेटेड जो फर्टिलाइज़र होते हैं वो आप इसे दें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और देखिए फ्रेंड्स, अगर बहुत ज़्यादा गर्म हवा अगर चलने लग जाए, लू चलने लग जाए और उस समय इसमें फ्लावरिंग हो रही है, तो आप थोड़ा सा इसे शेडेड कर दें, क्योंकि गर्म लू से इसके जो फूल हैं झड़ने स्टार्ट हो, आपने देखा होगा फ्लावरिंग तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन अक्सर जो झड़ने की प्रॉब्लम होती है वो इसीलिए होती है। तो आप थोड़ा सा अच्छे से इस पर जो है लीफ वेबर जो होता है, कीट का जो इंसेक्ट होता है उसका अटैक होता है, तो इसके लिए आप नीम ऑयल का इस्तेमाल करिए, आप उसको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अभी भी जैसे मेरा जो प्लांट है, मैं भी सोच रही हूँ कि एक बार इस पर थोड़ा सा नीम ऑयल का स्प्रे कर दूँगी, क्योंकि अभी मेरी बर्ड्स जो है ओपन नहीं हुई है। बर्ड्स ओपन होने के बाद यानी कि फ्लावरिंग होने के बाद आप कोई भी इस पर स्प्रे ना करें, इस चीज़ का थोड़ा सा आप ध्यान रखें, स्प्रे आपको कोई भी नहीं करना है, वरना सारी फ्लावरिंग आपकी गिर जाएगी। अगर आप चीकू से फल लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ग्राफ्टेड प्लांट ही लेना होगा। और देखिए पॉट का साइज़ अक्सर लोग कहते हैं मैं अपना पॉट नहीं दिखाती हूँ, तो देखिए मेरे तो जितने भी फ्रूट प्लांट है, टेरेस गार्डनिंग है तो पॉट में ही है, तो इसका पॉट कम से कम 24 इंची का ज़रूर रखें, छोटे गमले में से बिल्कुल ना लगाएं, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूटिंग मिलेगी। तो चीकू के प्लांट की आप अच्छे से केयर कीजिए, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, तभी इससे आप अच्छी सी फ्रूटिंग ले सकते हैं। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।